Hello students, welcome to the channel. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 12th Accountancy के लिए Company Accounts, या फिर जैसा कि आपकी बुक का टाइटल है Accounting for Companies. और इस बुक में बेसिकली आपको तीन चैप्टर्स पढ़ने होते हैं, जिसमें फर्स्ट चैप्टर है accounting for share capital, second chapter है इशू ऑफ डिबेंचर्स और थर्ड चैप्टर हमें मिलता है रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं issue of share, या फिर आप इसको कह सकते हैं Accounting for share capital, ठीक है ना। तो इससे पहले कि हम इसको स्टार्ट करें, हमें ये समझना होगा कि भाई company क्या होती है, तभी तो आप company के accounts को प्रिपेयर कर पाएंगे। तो भाई company क्या होगी, तो आपको याद आएगा कि क्लास इलेवेंथ में आपने बिजनेस स्टडीज़ में एक चैप्टर पढ़ा था जिसका नाम था फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस। तो उसमें काफ़ी सारी फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हमने डिस्कस की थी। हो सकता है कि आप उन सभी को रिकॉल ना कर पाएँ, लेकिन वहाँ पर मेन तीन फॉर्म्स थी जो हमें ज़रूर याद होनी चाहिए, जिसमें फर्स्ट थी सोल प्रोप्राइटरशिप, सेकंड थी पार्टनरशिप और थर्ड थी company, ठीक है ना। तो अगर आप इन तीनों में डिफ्रेंशिएट कर पाए तो आप समझ जाएंगे कि भाई company क्या होती है। तो आप देखिए कि भाई जो सोल प्रोप्राइटरशिप होती है वहाँ पर सिर्फ एक ही ओनर होता है, जब भी तो हम उसको सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं, तो इसमें एक ओनर होता है। पार्टनरशिप में मिनिमम दो और मैक्सिमम फिफ्टी ओनर हो सकते हैं। लेकिन company की जब हम बात करते हैं तो इसमें फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि अनलिमिटेड मेंबर्स हो सकते हैं, ठीक है ना। फिलहाल मैं आपको बहुत ही बेसिक तरीके से समझाना चाहता हूं कि भाई company क्या होती है, इसके बारे में डीप में हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। अब भाई ये होता क्या है, company बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। देखिए आपको ये पता है कि भाई जो सोल प्रोपराइटर है वो सिंगल ओनर है, तो उसके पास जो रिसोर्सेज हैं वो कम होते हैं, उसका जो कैपिटल होगा जाहिर सी बात है भाई एक अकेला बंदा है तो वो कम पैसे लगा पाएगा। लेकिन अगर आपको किसी वजह से रिसोर्सेज को इंक्रीज़ करना है, आपको ज़्यादा एसेट्स लाने हैं या ज़्यादा कैपिटल आपको चाहिए अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, तो आप क्या करते हैं कि भाई आप पार्टनरशिप कर लेते हैं कि जो लोग सेम टाइप का बिजनेस करने में इंटरेस्टेड होते हैं आप उन सबको एक जगह लेकर आते हैं और आप क्या करते हैं उनको पार्टनर बना लेते हैं, या फिर वो सारे के सारे क्या होते हैं उस बिजनेस के ओनर होते हैं। तो मिनिमम दो मैक्सिमम पचास। अब आपको कोई इस तरह का बिजनेस करना है कि उसमें पचास लोग भी कम पड़ जाएंगे, मतलब इतना ज़्यादा आपको रिसोर्सेज उसमें चाहिए, इतना ज़्यादा कैपिटल चाहिए कि पचास लोगों के बस की बात नहीं है इतना पैसा लाना। तो आप क्या करते हैं कि ह्यूज अमाउंट ऑफ कैपिटल को जमा करने के लिए आप बना लेते हैं company, क्योंकि इसमें कितने मेंबर हैं, बहुत सारे, इसमें यह है नो लिमिट, कितने ही मेंबर आप ला सकते हैं, ठीक है ना।
तो अब भाई किसी के दिल में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई company में जो मेंबर्स आएंगे वो किस तरह आएंगे। तो चलिए इस बात को समझ लेते हैं, company में मेंबर किस तरह आते हैं या फिर आप किसी company के ओनर किस तरह बन सकते हैं। चलिए देखते हैं। तो भाई सपोज कीजिए कि एक company है, ठीक है ना, ये एक फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, ये company है। अब हमें अगर इसमें ओनर चाहिए तो आप ये देखेंगे कि भाई अगर यहाँ पर एक ओनर हो सिर्फ, तो एक किस्म होगा सोल प्रोपराइटर में, है ना। अगर मिनिमम दो लोग हो जाएं तो हम इसको पार्टनरशिप कह सकते हैं, लेकिन हमें तो company बनानी है तो यहाँ बहुत सारे लोग चाहिए, तो बहुत सारे ले आते हैं भाई, ठीक है ना, बहुत सारे लोग आ गए। अब ये बहुत सारे लोग इसमें क्या बनना चाह रहे हैं, ओनर। तो भाई जब भी किसी को ओनर बनना होता है तो उसको क्या लगाना होता है बिजनेस में, कैपिटल। जैसे कि अगर आप सोल प्रोपराइटर की बात करें तो भाई ये भी कुछ कैपिटल लगाता है, क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा। पार्टनरशिप, भाई ये जो जितने पार्टनर्स होते हैं ये लोग भी कुछ कैपिटल लेकर आते हैं। इसी तरह से अगर आपको किसी company का ओनर बनना है तो आपको उसमें भी कुछ कैपिटल लगाना होगा। तो क्या लगाना होगा आपको इसमें, कैपिटल। तो ये सब लोग जितने भी ओनर हैं ये सारे इसमें कुछ ना कुछ क्या लगाएंगे, कैपिटल। और जब ये लोग कैपिटल लगा देते हैं ना तो इनको shareholders कहा जाता है। क्या कहा जाएगा इनको, shareholders. अब इनको शेयर होल्डर क्यों कहा जा रहा है, इस बात को समझना है भाई। अब आप ये सोचिए जो इनको कैपिटल लगाना है ये किस तरह लगाएंगे। तो ये कैपिटल कैसा लगाते हैं, ये company में शेयर्स परचेज करते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि इनको company में शेयर्स लेने होते हैं, शेयर्स खरीदने होते हैं। किस तरह खरीदेंगे भाई, देखो company का जो टोटल कैपिटल होता है ना, company उसे स्मॉल स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। तो company ने क्या किया कि यहाँ पर छोटे-छोटे शेयर्स बना दिए, बहुत सारे क्या बना दी company ने, शेयर्स। और ये कहा कि भाई जिसे भी इस company में कैपिटल लगाना है या जिसे भी इस company में ओनरशिप लेनी है या जिसे भी इस company का मेंबर बनना है, उसे क्या करना होगा, उसे ये शेयर्स खरीदने होंगे। तो शेयर्स कैसे खरीदते हैं भाई, शेयर्स क्या है, ये सिर्फ एक पीस ऑफ पेपर है, एक तरह का सर्टिफिकेट होता है। यहाँ पर अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो बस भाई ये एक पीस ऑफ पेपर है, इसको कहते हैं share सर्टिफिकेट।
इस Share सर्टिफिकेट पर company क्या लिखती है भाई, नेम लिखा होता है, एड्रेस लिखती है शेयर होल्डर का, और ये लिखती है कि इस शेयर होल्डर ने कितने नंबर ऑफ शेयर्स परचेज किए, ठीक है ना। और अब जैसे भाई कोई गया, जैसे मैं गया, मुझे इस company में Share चाहिए, तो मैं जाकर company से पूछूंगा कि भाई ये बताओ मैं, मुझे Share खरीदना है, ये Share कितने का मिलेगा। तो यहाँ पर एक अमाउंट लिखा होता है कि साहब जैसे दस रुपये, तो इस Share सर्टिफिकेट पर इस Share का प्राइस लिखा होता है। जैसे आप शॉप पर गए, आपने मार्कर खरीदा, तो इस मार्कर पे भी इसकी एमआरपी लिखी होती है ना। ये आप दुनिया भर की कोई भी चीज़ खरीदने चले जाइए, चाहे आप टॉफ़ी खरीद रहे हो, चाहे आप एयरप्लेन खरीद रहे हो, हर चीज़ का एक प्राइस होता है। इसी तरह से इस Share का ये प्राइस है कि भाई एक Share दस रुपये का। तो सभी लोग खुश हो गए, अच्छा साहब दस रुपये का Share खरीदो, क्या बन जाओ company में मालिक बन जाओ, बहुत मज़ा आ गया साहब। अब जिसको जितने शेयर्स चाहिए वो उतने रुपए देगा और क्या करेगा, Share खरीद लेगा। तो यहाँ पर लिखा होता है नंबर ऑफ शेयर्स, तो कितने शेयर्स आपने लिए वो company यहाँ पर लिख देगी, और उसके बाद क्या होगा, अपनी यहाँ पर सील लगा देगी, एक मोहर लगा देगी। उससे क्या होगा, ये ऑथराइज हो जाएगा और पता लग जाएगा कि साहब फलां साहब को हमने इतने शेयर्स दिए, या मिस्टर एक्स वाई जेड जो हैं इतने शेयर्स के मालिक बन गए। और जैसे ही आपके हाथ में Share आ जाएगा तो आप बन जाएंगे शेयर होल्डर। तो समझ रहे हैं ना आप, तो जो भी बंदा किसी company के Share खरीदेगा इसका मतलब वो उस company में कैपिटल लगा रहा है और वो उसका क्या बन जाएगा, शेयर होल्डर। तो company क्या करती है कि एक एक करके लोगों को Share देती जाती है और उनसे पैसा लेकर एक जगह रखती जाती है, और जब बहुत सारा पैसा जमा हो जाता है तो सारा पैसा क्या कहलाता है, share capital. इसी को हम पढ़ने जा रहे हैं, accounting for share capital. लेकिन अब आप ये सोचिए कि भाई सुबह आठ बजे ये सारे शेयर होल्डर जितने भी हैं अनलिमिटेड वाले तैयार होकर पहुंच गए company में और बोले कि साहब गेट खोलो, हम आ गए company चलाने के लिए। तो ये सोचिए क्या ऐसा हो पाएगा? भाई लाखों करोड़ों shareholders होते हैं company के, अगर वो सभी मालिक, मालिक हैं जाहिर सी बात है, company चलाने पहुंच जाएंगे कि हटो भाई आज तो हम company चलाएंगे, तो कैसे काम चलेगा? क्या company चल पाएगी? बिल्कुल नहीं चल पाएगी, ठीक है ना। तो क्या करना होगा कि इन सभी shareholders को कुछ लोगों को इलेक्ट करना होता है जो पढ़े लिखे कायदे के लोग होते हैं, जिनके पास नॉलेज ज़्यादा होती है, डिफरेंट फील्ड्स में एक्सपर्ट होते हैं, उन लोगों को क्या करते हैं, इलेक्ट कर लेते हैं और वो लोग जो है इस company को चलाते हैं। इन लोगों को कहा जाता है डायरेक्टर्स।
इन लोगों को क्या कहा जाता है? डायरेक्टर्स। तो company को चलाता कौन है? उसके मालिक या ओनर नहीं चलाते, बल्कि company को कौन मैनेज करता है, कौन चलाता है? डायरेक्टर्स। भाई आपकी सोल प्रोपराइटरशिप है तो जो ओनर है वो चलाएगा, पार्टनरशिप है पार्टनर चलाएंगे, लेकिन company को कौन चलाएगा? मालिक नहीं चलाएगा बल्कि डायरेक्टर्स चलाएंगे, वो लोग इसको मैनेज करेंगे। अब आप ये सोचिए भाई यहाँ पर सात भाई बैठे हुए हैं, इनका दिल ये हुआ कि यार मैं अच्छा अपना पैसा भी दे दूं और क्या हो कि ये जो डायरेक्टर्स हैं मेरा पैसा खा जाएं तो मेरा तो पैसा डूब जाएगा सारा। तो इसके लिए क्या होगा भाई, कोई एक कानून होना चाहिए, कोई एक लॉ होना चाहिए जो आपको प्रोटेक्ट कर पाए। तो इसीलिए आपके पास है Companies Act 1956। देखिए एक्ट का मतलब क्या होता है? कानून, या फिर आप इसको कह सकते हैं लॉ। तो company चलाने के लिए गवर्नमेंट ने एक लॉ बना रखा है और ये कब बना था? 1956 में। लेकिन अब आपके पास इसको रिवाइज कर कर नया एक्ट दे दिया गया है जो है आपका Companies Act 2013। तो ये जो डेट है ना, डेट का मतलब होता है ये एक्ट कब बना, ठीक है ना, बहुत आसान बात है। तो पहले चला करता था Companies Act 1956, अब चल रहा है Companies Act 2013। तो इस एक्ट में सभी बातें लिखी हुई हैं जिनके अंडर में रहते हुए, जिनको फॉलो करते हुए इन डायरेक्टर्स को ये company चलानी होती है। तो ये लोग बहुत डर में और खौफ में काम करते हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि अगर ये लोग अच्छी तरह काम नहीं करेंगे तो जो ओनर्स हैं ना, इनको हटाकर अगली बार नए डायरेक्टर्स को इलेक्ट कर लेंगे। तो ये सभी जो बातें थी, ये थी हमारी कि साहब company क्या होती है। यहाँ पर आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि भाई शेयर्स क्या होते हैं। कोई भी जो आपका टोटल कैपिटल है एक company का, उसको स्मॉल स्मॉल यूनिट्स में अगर आप डिवाइड कर लें तो उसको हम शेयर्स कहेंगे, ठीक है ना। और shareholders कौन होते हैं? जो लोग इन शेयर्स को परचेज करते हैं ताकि वो एक company में कैपिटल लगा सकें, वो बन जाते हैं shareholders या फिर company के मालिक या फिर ओनर। तो देखिए ओवरऑल आज आपने ये समझा कि company एक ऐसा फॉर्म ऑफ बिजनेस है जिसमें ओनर जो है वो अनलिमिटेड हो सकते हैं। इनके जो ओनर्स होते हैं उनको हम shareholders कहते हैं। ये जो shareholders होते हैं ये company के मालिक ज़रूर हैं, लेकिन ये company को खुद नहीं चलाएंगे। company को चलाएगा कौन, मैनेज कौन करेगा, वो करेंगे डायरेक्टर्स, जिनको इलेक्ट करते हैं shareholders, ठीक है ना। अब इन्हें शेयर होल्डर हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इन्होंने company में शेयर्स को परचेज किया है और जब इन्होंने शेयर्स को परचेज किया था तो इनको मिला था शेयर सर्टिफिकेट और बदले में इन्होंने पैसा दे दिया। वो पैसा चला गया company के पास और वो बन गया company का कैपिटल, ठीक है ना। और ये जो company का सारा रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, जो इसका लॉ है, वो किसने बनाया है? गवर्नमेंट ने, जिसको हम कहते हैं Companies Act 2013।
तो देखिए company की डेफिनेशन, उसका इनकॉर्पोरेशन, ये सभी चीज़ें आप क्लास इलेवेंथ में अपनी बिजनेस स्टडीज़ की बुक में बहुत ही अच्छी तरह पढ़ चुके हैं। अब बस आपको क्या करना है कि आपको अपनी accounts की बुक निकालनी है ट्वेल्थ क्लास की, उसको रीड करना है और इंशाल्लाह सभी चीज़ें आप बहुत अच्छी तरह रिकॉल कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ पर वो दोबारा सभी बातें आपको बताई जाएं और आपका टाइम वेस्ट किया जाए, ये हम बिल्कुल नहीं करेंगे। सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर आपको समझाई जा रही हैं, जो आपके काम में आएंगी share capital की अकाउंटिंग करने के लिए। तो यहाँ पर हम समझ रहे हैं काइंड्स या फिर क्लासेस ऑफ शेयर्स। जो अभी हमने बात की थी ना कि साहब आपने company में share खरीदे मालिक बनने के लिए, तो दो तरह के शेयर्स आप खरीद सकते हैं, या तो होंगे प्रीफरेंस शेयर्स या वो होंगे इक्विटी शेयर्स। अब प्रीफरेंस क्या नाम दिया जा रहा है इनको, प्रीफरेंस। प्रीफरेंस देना समझ रहे हैं, किसी चीज़ को तरजीह देना, है ना। तो आप इनको क्या प्रीफरेंस दे रहे हैं जिस वजह से इनका नाम पड़ा प्रीफरेंस शेयर्स। तो देखिए ज़रा इस बात को समझिए, जैसे आपके घर में गेस्ट आए, ठीक है ना, आपने मंगाई कोल्ड ड्रिंक। अब कोल्ड ड्रिंक को जब आपने ग्लासों में किया तो सिर्फ चार ग्लास ही हो पाए। तो अब आप ये बताइए ज़रा, कायदा क्या कहता है कि उन चार ग्लास में से पहले अपना देखोगे या पहले वो चार ग्लास जो है गेस्ट को सर्व कर दिए जाएंगे। भाई जब चार ही गेस्ट हैं, चार ग्लास आपके पास कोल्ड ड्रिंक है, तो पहले तो आप ये करोगे ना भाई, किसको सर्व कर दोगे, गेस्ट को कह दोगे मेरा दिल नहीं है आज मैं नहीं पीऊंगा, यही करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब इनको जो है, है तो ये ओनर, लेकिन आप ये समझिए एक मिनट कि इनको गेस्ट की तरह देखिए, इनको गेस्ट की तरह मैं क्यों देखने के लिए कह रहा हूं, जरा समझिएगा। इनको आप दो तरह की प्रीफरेंस दे रहे हैं। पहला तो क्या है, फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड, आप इनको दे रहे हैं फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड। भाई डिविडेंड क्या होता है, सिंपल लैंग्वेज में हम इसको इंटरेस्ट कह सकते हैं। तो समझने के लिए सिर्फ मैंने यहाँ पर आपको इंटरेस्ट लिखा है, लेकिन याद आपको क्या करना है, डिविडेंड। भाई इंटरेस्ट को आप आराम से समझ जाते हैं कि भाई इतना परसेंट इंटरेस्ट मिला, तो इसलिए मैंने इंटरेस्ट लिख दिया है। लेकिन आपको याद क्या करना है कि इनको मिलता है फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड। कैसे मिलता है समझिए ज़रा। ये जो प्रेफरेंस शेयर्स होल्डर थे ना, इन्होंने सपोज करो कि आपकी company में एक लाख रुपए लगाए, आपने इनसे कहा कि भाई हम जो है आपको एट परसेंट पर एनम का क्या देंगे, डिविडेंड। तो एक तरह से इंटरेस्ट ही हो गया ना कि हर साल आपको अपने इस पैसे पे आठ परसेंट का क्या मिलेगा, इंटरेस्ट या फिर डिविडेंड। तो इसका मतलब हर साल आप इन्हें कितना डिविडेंड दे रहे हैं, एट थाउजेंड रुपीज़ का। तो इसीलिए पहली प्रेफरेंस तो ये है। और ये जो आठ हज़ार रुपये है ना, सपोज कीजिए टोटल प्रॉफिट आपके पास दस हज़ार का है, तो हुआ क्या भाई, दस हज़ार में इनका भी तो हिस्सा है जो इक्विटी शेयर्स वाले हैं, लेकिन पहले किसको प्रेफरेंस देनी है, प्रेफरेंस शेयर्स वालों को। तो पहले 10 में से 8 आप इनको दे दीजिए, फिर जो 2 बचेंगे वो इनके। बहुत आसान करने के लिए समझा रहा हूं, ठीक है ना। दूसरा क्या प्रेफरेंस इनको मिल रहा है देखिए, तो दूसरी प्रेफरेंस इनको आप ये दे रहे हैं कि जब भी कभी आपकी company जो है वो वाइंड अप होगी, वाइंड अप मतलब जब भी कभी आपकी company बंद की जाएगी, तो भाई इसमें इनका भी पैसा लगा हुआ है और इनका भी पैसा लगा हुआ है, तो पहले प्रीफरेंस वालों का पैसा वापस करना है। तो दो प्रीफरेंस दी जा रही हैं, किन से पहले? इक्विटी वालों से पहले। इक्विटी वालों से पहले क्या मिलेगा? डिविडेंड। और इक्विटी वालों से पहले क्या मिलेगा आपको? अपना पैसा वापस मिल जाएगा। जैसे इक्विटी वालों के लिए एक भी गिलास नहीं बचा था कोल्ड ड्रिंक का, लेकिन कोई बात नहीं, बोले भाई इनको पहले दे दो, ये लोग क्या है, मेहमान की तरह हैं। तो असली जो ओनर हुए समझ लो वो इक्विटी वाले ही होते हैं, क्योंकि एक्चुअल जो लॉस वगैरह बियर कर रहे हैं वो इन्हीं के ऊपर जा रहा है, क्योंकि कोशिश करते हैं भाई इनको लॉस ना हो, जो कुछ हो सकता है इनको आप दे दीजिए। तो Companies Act 2013 ने कहा कि प्रीफरेंस शेयर्स होल्डर या फिर प्रीफरेंस शेयर्स कौन है? प्रीफरेंस शेयर्स वो हैं जिनको आप फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड दे रहे हैं, किससे पहले? इक्विटी शेयर्स से पहले, और उनको आप कैपिटल उनका वापस कर रहे हैं, रीपे कर रहे हैं, कब? company के बंद होने पर। किससे पहले? इक्विटी share holders से पहले। तो भाई फिर ये कौन है? इक्विटी शेयर्स वाले कौन हैं, या फिर इक्विटी शेयर्स क्या होते हैं? तो Companies Act ने बहुत ही आसान कर दिया, बोले भाई ये सुनो कि जो कुछ प्रीफरेंस शेयर्स नहीं हैं तो वो सारे क्या हैं? इक्विटी शेयर्स। तो हमें ये पता है कि जो चीज़ें प्रीफरेंस शेयर्स होती हैं उनके पास दो प्रीफरेंस होते हैं कि उनको तो भाई डिविडेंड मिलेगा फिक्स्ड रेट पर और उनको पैसा वापस मिलेगा company बंद होने पर सबसे पहले। तो इसीलिए जिनके पास ये दो राइट नहीं होंगे, दो राइट है ना इनके, दो हक है इनके पास, तो जिनके पास ये दो राइट नहीं है वो कौन है? वो हैं इक्विटी share holders, या फिर वो कौन से शेयर्स हैं? वो हैं आपके इक्विटी शेयर्स। तो ये तो हमने समझा कि भाई काइंड्स या फिर क्लासेस या फिर टाइप्स ऑफ शेयर्स। अब हमें देखना है कि share capital के क्या टाइप्स होते हैं, ठीक है ना। दो बात समझ रहे हैं हम। अभी तो देखिए शेयर्स जो थे उनके क्या टाइप थे, अब इस कैपिटल के share capital के क्या टाइप्स हैं, तो इनके भी टाइप्स समझ लेते हैं। तो चलिए अब हम समझते हैं कि भाई ये जो share capital है इसके कितने टाइप्स हैं। ये समझने बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि बिना इसके आप बैलेंस शीट नहीं बना पाएंगे। समझिए ज़रा, देखिए हो सकता है कि company के पास मैक्सिमम जो इजाज़त है शेयर्स इशू करने की, भाई एक लिमिट हो सकती है ना कि आप Companies में जो है लोगों से कितना पैसा ले सकते हैं, कितना फंड आप लोगों से ले सकते हैं, इसकी एक लिमिट होगी ना। तो सपोज कीजिए कि कहा गया कि आप जो है लोगों से 10 लाख रुपए ले सकते हैं, ठीक है ना, जिसमें एक शेयर जो है वो दस रुपए का है। बात समझिएगा, टोटल कितना ले सकते हैं? दस लाख रुपए। एक शेयर कितने का है? दस रुपए का। इसका मतलब टोटल एक लाख शेयर्स आप लोगों को दे सकते हैं। शेयर्स क्या थे? पेपर के टुकड़े जो बताए गए थे, पीस ऑफ पेपर, जो शेयर सर्टिफिकेट था, कितने सर्टिफिकेट दे सकते हैं? एक लाख। लोगों से कितने रुपए ले सकते हैं? दस लाख, क्योंकि हर एक शेयर के बदले में दस रुपए मिल रहे हैं। ये बात समझ आनी आपको चाहिए। इसको हम कह रहे हैं नंबर ऑफ शेयर्स। बताइए इतनी बात समझ आ रही है? अब देखिए जरा, ये क्या कहा मैंने, ये आपके पास मैक्सिमम लिमिट है। ये क्या है आपकी मैक्सिमम लिमिट। तो यहां आ जाइए वापस, ऑथराइज कैपिटल का मतलब होता है मैक्सिमम लिमिट, या फिर मैक्सिमम आप कितने रुपए लोगों से ले सकते हैं थ्रू issue of shares. कितने ले सकते हैं रुपीज? टेन लाख रुपीज। और अगर इसको नंबर ऑफ शेयर्स में देखें तो कितने शेयर्स ले सकते हैं? एक लाख। अब आइए जरा, ये है issued share capital. Issued, issued मतलब आपके पास ये मैक्सिमम है। अब ज़रूरी थोड़ी है कि आप सारा पैसा आज ही लेना चाहो। मेरा दिल ये हुआ कि भाई इस एक लाख शेयर्स में से नाइन्टी थाउजेंड शेयर्स सिर्फ मैं अभी ले लेता हूँ। एक लाख में से नाइन्टी थाउजेंड में लोगों को क्या कर देता हूँ? इशू। लोगों से कहता हूँ कि भाई मैं जो है मार्केट में शेयर्स निकाल रहा हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरी company में शेयर्स खरीद लीजिए। तो नाइन्टी थाउजेंड शेयर्स, ये शेयर्स हैं। एक शेयर कितने का है? दस रुपए का, ऑफ रुपीज टेन ईच। एक शेयर कितने का है? दस रुपए का। इसका मतलब मैं टोटल कितने रुपए लेना चाहता हूं, फिलहाल लोगों से इशू कितना कर रहा हूं, मैं चाहता हूं कि मेरे पास नौ लाख रुपए आ जाएं। बताइए ये बात समझ आ रही है? नंबर ऑफ शेयर्स नाइन्टी थाउजेंड, एक शेयर यहां पता था हमें कि दस रुपए का है, तो मैं कितने रुपीस लेना चाह रहा हूं? मैं लेना चाह रहा हूं नाइन लाख रुपीस। अब भाई ऑथराइज समझ में आ गया, इशूड समझ में आ गया। अच्छा, ऑथराइज जो है ना, इसका दूसरा नाम है नॉमिनल। ऑथराइज कैपिटल को आप क्या कह सकते हैं? नॉमिनल कैपिटल। अब जरा यहां समझिए कि भाई सब्सक्राइब क्या है। सब्सक्राइब का मतलब देखते हैं। तो सब्सक्राइब का मतलब क्या है समझिए जरा। company ने ये कहा था कि मैं नाइन्टी थाउजेंड शेयर्स आपको देना चाहता हूं, लेकिन लोग कितना ले रहे हैं, जरूरी थोड़ी है कि लोग सारा ले लें, लोग कम भी ले सकते हैं। तो अगर लोग सारे ले लेते हैं अलग बात है, तो सब्सक्राइब कितना हो जाएगा? नाइन्टी थाउजेंड। लेकिन लोग सपोज कीजिए कम ले रहे हैं, लोग सिर्फ यहां पर लेना चाहते हैं आपसे एट्टी थाउजेंड, shares of rupees ten each. आप कितने देना चाह रही हो वो है इशू, लोग कितना लेना चाह रहे हैं वो है सब्सक्राइब। बहुत आसान करके समझा रहा हूं, बात को समझिए। तो 80,000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच, 10 रुपए का एक शेयर है, तो टोटल कितने रुपए आपको मिले है ना, या टोटल कितने रुपीस आपके पास आने हैं जो लोग देना चाह रहे हैं, वो हो गए रुपीज 8 लैक्स। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्लासिफिकेशन समझ रहे हैं हम कि बैलेंस शीट के लिए पढ़ रहे हैं हम ये कि बैलेंस शीट में हम इसको किस तरह शो करते हैं। तो ऑथराइज का मतलब है टोटल मैक्सिमम लिमिट, आप कितना लोगों से पैसा ले सकते हैं। तो आप कितना ले रहे थे, 1 लाख शेयर्स जो आपको अलाउड था, तो नंबर ऑफ शेयर्स 1 लाख, 10 रुपए का एक है, 100 रुपए का एक हो सकता है, 1000 का एक हो सकता है, ठीक है ना। तो मैक्सिमम रुपीज फंड कितना आ रहा है, कैपिटल कितना आ रहा है, 10 लाख। फिर क्या हुआ, इशूड। भाई इस टोटल में से मैं इस टाइम आज कितने लोगों को देना चाहता हूं, तो मैं लोगों को देना चाह रहा था सिर्फ कितने, 90,000 शेयर्स, 1 लाख में से 90,000 देना चाह रहा था। तो इसका मतलब मैं चाहता था कि मेरे पास 9 लाख रुपए आ जाएं, लेकिन क्या हुआ, लोगों ने सिर्फ कितने लिए, लोगों ने लिए कितने, 80,000, 10 रुपए का तो एक है ही, तो 8 लाख रुपए मेरे पास आ गए। तो आई होप ये तीन आप समझ पा रहे होंगे कि ऑथराइज का मतलब क्या हुआ, इशूड का मतलब क्या हुआ और सब्सक्राइब का मतलब क्या हुआ। यहाँ पर एक बात हमें समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि company जितना इशू कर रही है, कम से कम लोग 90% उसमें से सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो अगर company 90,000 शेयर्स दे रही थी तो इसका 90% कितना होता है, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, यानी कि 81,000 शेयर्स कम से कम लोगों को सब्सक्राइब करने होंगे। जैसे कि यहाँ पर है तो 80 से कम हो गया ना 81 से। तो अब आप ये समझ रहे हैं कि अगर लोग 90% से कम सब्सक्राइब करते हैं तो जो आपकी बॉडी है SEBI, securities exchange board of India, इसने क्या कहा है कि कोई भी company जो अपने शेयर्स इशू कर रही है मार्केट में, और अगर लोग या पब्लिक 90% से कम सब्सक्राइब करते हैं तो company को जितना भी पैसा उसके पास आया है वो सारा वापस करना होगा। कितने दिन में? 15 डेज में। ये बात किसने कही है? सेबी ने। तो ये बात थोड़ी सी आप एक याद रखिएगा कि मिनिमम कम से कम कितना सब्सक्राइब हो जाए, 90%, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने आपको समझा दिया कि भाई ऑथराइज क्या है, इशूड क्या है और सब्सक्राइब कैपिटल क्या होता है, और सेबी ने सब्सक्राइब के बारे में क्या बात कही है, ठीक है। तो आज हमने क्या देखा, तो आज हमने आपको समझाया कि भाई company क्या होती है, आपने देखा कि share capital क्या है, आपने समझा कि शेयर्स क्या होते हैं, आपने देखा shareholders कौन है, company को चलाता कौन है। तो जो भी बेसिक इंट्रोडक्शन था company के बारे में और इस Companies Accounts से रिलेटेड, वो सभी आज हमने आपको समझाया। अच्छा, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी होंगे जो जब यहाँ पर आए थे तो उस टाइम ये सोच रहे थे कि यार ये चैप्टर किस तरह कवर होगा, issue of shares सब सीनियर से सुन के आते हैं कि बहुत टफ चैप्टर है, ऐसा है वैसा है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए, जिस चीज़ में आप मेहनत कर लेंगे वही चीज़ आपको आसान लगने लगेगी और यहाँ पर हम आपके लिए खड़े हैं, आपके लिए आसान से आसान करके इस चैप्टर को हम लेकर आते रहेंगे। तो आपको सिर्फ करना क्या है कि जो हम यहाँ पर आपको समझा रहे हैं उसको आप बहुत अच्छी तरह समझिए और जो हम समझाते हैं उसके आप प्रॉपरली नोट्स बनाते रहें। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर किया कीजिए कि जो नॉलेज हम यहाँ पर आपको दे रहे हैं वो बाकी आपके फ्रेंड्स तक भी पहुँच पाए, ठीक है ना। इस चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें, आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इसी के साथ हम ग्रो करते हैं जब भी हम अपनी पूरी मोटिवेशन के साथ आपके पास ये सभी लेक्चर्स पहुँचा पाते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट lecture में। Thanks for watching.